हेलो गाइज, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। और आज हम जानेंगे अगर आपके पास भी है ओप्पो, वीवो, एमआई, रेडमी या कोई सा भी मोबाइल और उसमें आपको नीचे के जो Back Button है इसकी सेटिंग करनी है, या तो आपको इसे लाना है या हटाना है या गायब करना है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तीनों फ़ोनों के अंदर कि आप अपने फ़ोन में Back Button की सेटिंग कैसे कर सकते हो, यानी इन कीज़ को कैसे ला सकते हो या कैसे हटा सकते हो। आइए जानते हैं। सबसे पहले हम ओप्पो में बताते हैं, फिर वीवो में, फिर एमआई में। जल्दी से हम बता देंगे आपको। ओप्पो में आपको करना है, सेटिंग में जाना है। सबसे पहले सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे ढूंढना है स्मार्ट एंड कन्वीनियंट। ये देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन है, इस पे टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा नेविगेशन कीज, इस पे टच करें और यहाँ पे आपको मिलेगा स्वाइप अप गेस्चर नेविगेशन। अगर आप इसमें हटाना चाहते हो, यानी कि इन बैक बटन्स को हटाना चाहते हो तो नीचे वाले पे टच करें, अगर लाना चाहते हो तो ऊपर वाले पे टच करें। अब बारी आती है वीवो की। वीवो में भी आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे ढूंढना है एक ऑप्शन जिसका नाम होगा सिस्टम नेविगेशन। ये देख सकते हैं, इस पे टच करें। अगर आपको बैक कीज वाली हटानी है तो नीचे वाले पे टच करें, अगर लानी है तो ऊपर वाले पे टच करें। तो इसमें भी समझ गए होंगे आप। अब बारी आती है रेडमी और एमआई के लिए। यहाँ पे भी आपको सेटिंग में जाना है, जैसे कि उसमें गए थे तो सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा एडिशनल सेटिंग्स। तो यहाँ पे एडिशनल सेटिंग को ढूंढिए, इसे ओपन करें। फुल स्क्रीन डिस्प्ले आपको यहाँ पे मिलेगा, इस पे टच करें और यहाँ पे आपको अगर बटन्स हटाने हैं तो इस पे टच करें, अगर बटन्स लाने हैं तो इस वाले ऑप्शन पे टच करें और आपके बटन्स की सेटिंग हो जाएगी। तो किसी भी फ़ोन में आप ऐसे कर सकते हैं मेरे बताए तरीके से। बाकी आप सर्च भी कर सकते हैं, सेटिंग में जाके सर्च करने का ऑप्शन भी दिया होता है। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।